मौसम ने अपना रुख बदल दिया है। सर्द हवाएँ और धीरे धीरे ठंडी का बढ़ना, एक तरह से कहा जाए तो मौसम परिवर्तन का शुरुआती दौर शुरू हो चुका है, जिसके दौरान सर्दी, खांसी और जुकाम जैसी बीमारियाँ लोगों को परेशान करने लगी हैं। हर कोई इन बीमारियों से बचने का तरकीब जानना चाह रहा है। आइए आज हम आपको बताते हैं इस परिस्थिति से हम कैसे बच सकते हैं। जी हाँ, हम बात कर रहे हैं एक ऐसे पेड़ की जिसे संजीवनी बूटी कहा जाए तो कोई गलत नहीं होगा। अगस्त का पेड़ जो सर्दी, खांसी, जुकाम और बुखार के लिए किसी संजीवनी से कम नहीं है। इसका जड़, छाल, तना, फल, फूल, पत्तियाँ और बीज सभी का अलग अलग उपयोग है और गजब का लाभ है। तमाम गंभीर बीमारियों को जड़ से खत्म करने में यह औषधि संजीवनी बूटी का काम करती है। आइए जानते हैं कि इसका उपयोग, महत्व और खासियत और किन-किन बीमारियों में यह किस प्रकार से कारगर होता है।
परिचय दे दीजिए।
मेरा नाम डॉक्टर आर.वी.एन पांडे है। मैं यहाँ शांति आयुर्वेदिक मेडिकल कॉलेज बलिया से हूँ।
क्या है हाथों में क्या चीज़ है क्या उपयोग?
देखिए, ये ये जो फूल दिख रहा है, ये अगस्त का फूल है। ये हमारे मेडिकल कॉलेज के हर्बल गार्डन में उपलब्ध है। इसका पेड़ छः से सात फीट लंबा होता है और ये इसी समय, इस सीज़न में, जाड़े के समय इसका फूल निकलता है। वैसे तो इसके प्रायोज्य अंग सारे हैं। इसके प्रयोजन जो है हम जड़ का कर सकते हैं, इसके छाल का प्रयोजन कर सकते हैं, इसके पत्तों का प्रयोजन में ला सकते हैं, इसके पुष्प को भी प्रयोजन में लाते हैं। देखिए, इसके फूल को हम लोग, इसके फूल को भी हम लोग उबाल करके और इसका वो बनाते हैं, काढ़ा बना करके और उसको अगर देते हैं। मुख्य रूप से जो हम लोग यहाँ देखते हैं, जैसे पुराना माइग्रेन हो, सर दर्द की समस्या हो, तो उसमें इसका बहुत ही महत्वपूर्ण रोल है। इसका जो पत्ता है उसका स्वरस निकाल करके और उसको हम लोग नासिका छिद्र से डालते हैं। जैसे अगर राइट साइड माइग्रेन है तो लेफ़्ट साइड के नासिका से डालेंगे, अगर लेफ़्ट साइड माइग्रेन है तो राइट साइड के ना, नासिका से इसके पत्ते का स्वरस दो से चार बूंद डालते हैं, जिससे काफ़ी महत्वपूर्ण जो है बहुत ही अच्छा लाभ मिलता है इसमें। वैसे तो अगस्त को हम लोग कई रोगों में उपयोग करते हैं। माइग्रेन की शिकायत हो, आँख से संबंधित कोई परेशानी हो, और ख़ास करके औरतों में प्रदर वगैरह की जो समस्या होती है, श्वेत प्रदर, इसमें भी इसका बहुत ही उपयोग है। साथ साथ अर्थराइटिस में हम इसका उपयोग करते हैं, पेट से संबंधित बीमारियों में भी इसका उपयोग करते हैं। इसके अलग अलग चीज़ों का उपयोग अलग अलग बीमारियों में होता है। तो हमारे पेट से पुरानी जीर्ण कब्ज वगैरह में काफ़ी राहत मिलता है, कब्जियत वगैरह में।
और कोई भी, किसी भी औषधि का प्रयोग तभी होना चाहिए जब किसी चिकित्सक से उसका परामर्श लिया जाए। बिना परामर्श, चिकित्सकीय परामर्श के किसी भी औषधि का उपयोग करना उचित नहीं होता।
लोकल 18 के लिए बलिया से सनंदन उपाध्याय की रिपोर्ट।